Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास ओप्पो का Reno 10 5G है तो आज के इस वीडियो में आज आपको बताने वाला हूं इसी फोन की top 60 plus tips and tricks और कुछ hidden features जिनका यूज करके इस फोन को आप शॉर्टकट तरीके से यूज कर सकते हो। जैसे कि इस फोन में आपको ऐसे ऐसे फीचर मिलेंगे जैसे कि लॉक स्क्रीन होने पर ओ स्वाइप करेंगे कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा, बी स्वाइप करने पर आप अपनी फ्लैश लाइट को ऑन करा सकते हो और भी ऐसे ऐसे अमेजिंग हिडन फीचर मिल जाते हैं जो कि काफी यूजफुल रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर उन सभी हिडन फीचरों के बारे में जानेंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। आप इस फोन की स्क्रीन को डबल टैप करके लॉक कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए। साइड करने के बाद मोर ऑप्शन पर आ जाइए। यहाँ देखने को मिलेगा डबल टैप टू लॉक। इस फीचर को ऑन करना है। अब स्क्रीन को लॉक करने के लिए स्क्रीन पर डबल टैप कीजिए, स्क्रीन लॉक हो जाएगा। आप चाहें तो इस फोन में डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन भी करा सकते हो, जिसके लिए आपको अपने फोन की स्क्रीन अनलॉक करने के बाद स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड करना है। साइड जाने के बाद मोर पर आ जाइए और यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए, देखने को मिल जाएगा डबल टैप टू बैक और टर्न ऑफ स्क्रीन। इस फीचर को ऑन करने के बाद अब आप स्क्रीन को ऑफ होगी, इसको डबल टैप करेंगे तो ऑन भी हो जाएगी और डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑफ भी हो जाएगी। इस फोन में आपको राइज टू बैक का फीचर मिल जाता है। जैसे आप फोन को पिकअप करते हैं ऑटोमेटिकली फोन की स्क्रीन ऑन हो जाएगी। आप चाहें तो इस फीचर को भी ऑन कर सकते हैं, जिसके लिए आपको फोन की setting में जाना है, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देखने को मिलेगा एडिशनल setting, यहाँ क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे आपको जेस्चर एंड मोशन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको राइज टू बैक वाला फीचर ऑन कर लेना है। अब आपका फोन का कुछ इस तरह से स्क्रीन ऑफ होता है। जैसे आप फोन को पिकअप करेंगे स्क्रीन इसका ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से राइज टू बैक फीचर को आप ऑन कर पाएंगे। आप इस फोन की स्क्रीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे कि जो आइकन ऐप्स देख रहे हैं आप इनका शेप चेंज कर सकते हैं, इसको रिसाइज कर सकते हैं एंड यहाँ पे आपको जो कंट्रोल में आप कलर देख रहे हैं इनको भी आप चाहें तो अपने हिसाब से सेलेक्ट करके रख सकते हैं, इनका भी आप शेप चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको फोन की setting में जाना होगा। यहाँ पे आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको आइकन्स पर क्लिक करना होगा। तीन अलग अलग स्टाइल आपको पहले से ही देखने को मिल जाती है। अगर आप इनमें से किसी भी स्टाइल को सेट करना चाहते हो तो कर सकते हो एंड यहाँ पे आप चाहे तो अपने हिसाब से किसी भी स्टाइल को क्रिएट भी कर सकते हो, जिसके लिए आपको कस्टम पर क्लिक करना आएगा और यहाँ पे आपको अलग अलग शेप देखने को मिल जाएंगी। जिस शेप में आपको ऐप्स देखना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ पे स्क्रॉल करने पे कुछ रिसाइज वगैरह कर सकते हो। कॉल का जो, जो ऐप्स का बैकग्राउंड है आप उसको रिसाइज कर सकते हो, आइकन्स रिसाइज कर सकते हो, ये सभी फीचर मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको जो ऐप्स का नेम आपको देखने को मिल रहा है इसको भी आप चाहे तो रिसाइज कर पाएंगे, जिसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करके उसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो जो भी आपको सेलेक्ट करना है आप कस्टम करके रख पाओगे। एंड यहाँ से एक स्टेप वापस आने के बाद आपको कलर्स पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद आपके जो कलर आप यहाँ पे देख पा रहे हो इनको आप चेंज कर पाओगे। तो जैसे कि मैंने इसको सेलेक्ट किया, अब आप देख पाओगे यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है। तो जो भी कलर आपको अच्छा लगता है वो सेलेक्ट कर सकते हो।
एक और फीचर मिल जाता है, जो भी वॉलपेपर आपने स्क्रीन पर सेट किया हुआ है उसके हिसाब से आपके वॉलपेपर यहाँ पे कलर्स देखने को मिल जाएंगे। तो अलग-अलग आपके हिसाब से यहाँ पे कलर मिलेंगे, जितनी वॉलपेपर के अंदर कलर होंगे तो आप उनको भी सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ पे, तो वो भी आप चेंज यहाँ पे कर पाओगे। अगर आप इनका जो आइकन्स का शेप आप देख रहे हो यहाँ पे, आप चाहें तो इसको भी चेंज कर सकते हो, जिसके लिए आपको वापस आना होगा, क्विक setting पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अलग-अलग शेप देखने को मिल जाएंगी जो कि यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। फिर ये कुछ इस तरह से आपको मिलेंगे जो भी आपने सेलेक्ट किए हुए हैं। तो जो भी आपको शेप अच्छा लगता है यहाँ पे आइकन्स का शेप वगैरह चेंज कर सकते हैं या कंट्रोल का शेप चेंज कर सकते हैं, तो काफी अच्छे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे आप पेज को चेंजेस करते हैं तो यहाँ पे आपको नॉर्मल पेज चेंज होकर देखने को मिलता है। चाहे तो आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन को भी ऐड कर सकते हो, यहाँ पे इफेक्ट को लगा सकते हो, जिसके लिए स्क्रीन पर आपको वन फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा। साइड करने के बाद ट्रांजैक्शन को आप देख पाओगे। यहाँ जब आप क्लिक करते हो आपको अलग-अलग नए-नए तरीके यहाँ पे ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपको अच्छा लगे उसको आप सेलेक्ट कीजिए एंड यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। अब इसको चेंज करते समय आपको कुछ इस तरह से इफेक्ट्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो जो, जो फिंगरप्रिंट का एनिमेशन रहता है आप उसको चेंज कर सकते हो, और जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन होता है उसका आपको साउंड अगर सुनाई नहीं दे रहा है तो आप उसको भी ऑन कर पाओगे, जिसके लिए आपको फोन की setting में जाना होगा और यहाँ से स्क्रॉल करने पर वॉलपेपर एंड स्टाइल पर क्लिक कीजिए। हल्का सा स्क्रॉल डाउन करने पर फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक करना है, आपको अलग अलग एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे। जो भी एनिमेशन आपको अच्छा लगता है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हो और वही एनिमेशन आपको फिंगरप्रिंट जब टच कराएंगे वो देखने को मिल जाएगा। अगर आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड ऑन करना है तो वापस आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, हैप्टिक एंड टून पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड, इसको ऑन कर दीजिए। अब आप फिंगरप्रिंट को टच कराएंगे तो आपको एनिमेशन साउंड भी सुनाई दे जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको एड्स लाइट का भी सपोर्ट मिल जाता है। जब भी आपके फोन पे कोई नोटिफिकेशन आएगी आपको दोनों सर्कल से एक लाइट देखने को मिलेगी, आप उसको ऑन कर सकते हो और अपनी स्क्रीन को काफी यूनिक बना सकते हो, जिसके लिए आपको फोन की setting में जाना होगा। यहाँ से स्क्रॉल करने पर वॉलपेपर एंड स्टाइल पर क्लिक करना होगा। हल्का सा स्क्रॉल डाउन करने पर एज लाइट आप देख सकते हो। यहाँ पर तीन अलग अलग आपको लाइट्स के कलर देखने को मिल जाते हैं। जिस कलर में आप लाइट्स को देखना चाहते हो स्क्रीन ऑफ पर वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो जो भी अच्छा लगे आप सेलेक्ट कर पाओगे कुछ इस तरह से। तो नोटिफिकेशन आने पर दोनों साइड से आपकी स्क्रीन इस तरह से जलेगी जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। इस फोन की स्क्रीन पे दो ऐप्स को आप एक साथ यूज कर सकते हो, मतलब एक साथ किसी भी टाइम आपको दो ऐप्स यूज करना है तो बहुत आसानी से कर सकते हो। किसी भी पहले एक ऐप्स को ओपन कीजिए और यहाँ पर आपको ओपन करने के बाद टी फिंगर लेना है और इस तरह से अप कर देना होगा। आपका एक एप्लीकेशन ऊपर की ओर चला जाएगा। अब नीचे की साइड किसी भी दूसरे ऐप्स को आप ओपन करा सकते हो बहुत आसानी से। तो दो ऐप्स को एक साथ यूज करना है तो इस तरह से आप क्लिक करके दो ऐप्स को एक साथ यहाँ पे देख पाओगे। अगर चाहे तो ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी स्विच कर सकते हो, जिसके लिए आपको यहाँ तीन डॉट देखने को मिलती है, इन पर क्लिक करना होगा और यहाँ इस तरह से क्लिक करना होगा तो ये स्विच भी हो जाता है। एंड यहाँ पे एक और फीचर मिल जाता है, आप चाहें तो किसी एक ऐप्स को ज्यादा एरिया में भी यूज कर सकते हो। तो जैसे कि आप चाहते हो किसी टाइम यूट्यूब पे गाने वगैरह चल रहे हैं तो आप उसके साथ क्लोज नहीं करना चाहते, कोई दूसरे भी ऐप्स को ओपन करना चाहते हैं तो इसका आप यूज कर सकते हैं इस फोन के अंदर स्प्लिट स्क्रीन का। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडो का भी सपोर्ट मिल जाता है। किसी भी ऐप्स को फ्लोटिंग विंडो में यूज करने के लिए पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कर लीजिए।
एंड यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस फिर आपको मिल जाता है। अब आपको इस ऐप्स के लिए अगर फ्लोटिंग विंडो के लिए ऑन करना है तो रीसेंट बटन को प्रेस कीजिए, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, देखने को मिलेगा फ्लोटिंग विंडो। इस पर क्लिक करके आप इस तरह से इसको देख सकते हो। एंड यहाँ पे बैकग्राउंड के अंदर किसी भी दूसरे ऐप्स को ओपन कर सकते हो, कुछ भी और भी काम कर सकते हो। दो ऐप्स आपके ओपन रहेंगे। एंड यहाँ पे आप चाहें तो उसको रिसाइज कर सकते हो, इस पर क्लिक करेंगे तो रिसाइज भी हो सकता है। फुल स्क्रीन करने के लिए आप यहाँ क्लिक करके फुल स्क्रीन कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप चाहें तो इसको पॉपअप में भी सेलेक्ट कर सकते हो, डाल सकते हो कुछ इस तरह से पॉपअप में भी। तो ये काफी यूजफुल फीचर हो जाता है। अगर किसी टाइम आपको कोई भी ऐप्स अगर फ्लोटिंग विंडो के लिए ऑन करना है तो आप इस तरह से यहाँ पे आके कर पाओगे। आप इस फोन के अंदर सात अलग अलग तरह से स्क्रीनशॉट को भी बना सकते हो। वैसे नॉर्मल स्क्रीनशॉट थ्री फिंगर से डाउन करने पर ले ही सकते हो, बट यहाँ पे कुछ और भी फीचर मिल जाते हैं स्क्रीनशॉट से रिलेटेड जो कि काफी यूजफुल है, आपको जरूर से पता होना चाहिए। तो आपको वो स्क्रीनशॉट लेने के और भी फीचर मिलते हैं। फोन का volume down button and power button जब आप एक साथ प्रेस करते हैं तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप चाहें तो लॉन्ग स्क्रीनशॉट को भी बना सकते हैं। तो उसके लिए आप चले जाइए लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में और वहां जाने के बाद एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट को क्लिक कीजिए। स्क्रॉल पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आप अपने हिसाब से भी इसको स्क्रॉल करा के लॉन्ग कर सकते हैं। डन करेंगे तो यहाँ पे आपका लॉन्ग स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। आप अपने एरिया के हिसाब से सेलेक्ट भी कर सकते हो किस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। तो केवल इस एरिया का चाहते हैं तो बहुत आसानी से सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको एडिट वगैरह करने की जरूरत नहीं रहती। सिंपल स्क्रीन पर आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा। अब जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली सेव कर पाओगे। एंड यहाँ पर आपको एक और फीचर मिल जाता है, आप गोल टाइप स्क्रीनशॉट को भी बना सकते हो। इसके लिए आपको फिर से स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड करना होगा। इस ऑप्शन को जब आप सेलेक्ट करोगे तो जिस एरिया का आपको गोल टाइप स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए। एंड यहाँ पे सेव करेंगे और कुछ एडिट वगैरह भी कर सकते हैं, कुछ चीज़ को ब्लर करना तो यहाँ सेलेक्ट करके ब्लर कर सकते हैं। तो एडिट ऑप्शन भी काफी अच्छे मिल जाते हैं, आप अपने हिसाब से एडिट करके भी रख सकते हो। यहाँ क्लिक करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। एक और फीचर मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से एरिया को सेलेक्ट कर सकते हो। इसके लिए भी आपको फिर से स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड करना होगा। इस फीचर को जब सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आप अपने एरिया को सेलेक्ट कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो आपका स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से भी सेलेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर क्लिक करके इसको आप सेव करा पाओगे। आपका जो कंट्रोल पैनल है यहाँ पे आप देख पाओगे, यहाँ पर भी आपको स्क्रीनशॉट का फीचर मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ इस पर इस तरह से क्लिक करेंगे तो आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना पाएंगे। इस फोन में आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, जिसके अंदर भी आपको स्क्रीनशॉट का फीचर मिल जाएगा। आप उसको ऑन कराने के बाद भी यहाँ पे स्क्रीनशॉट बना सकते हो। तो आपको जाना है फोन की setting में, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा स्पेशल फीचर। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाओगे स्मार्ट स्लाइड बार। इस पर जब क्लिक करते हैं तो ये आपका ऑन होना चाहिए। अब स्मार्ट स्लाइड बार यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से मिलेगा। यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो क्लिक करके डायरेक्टली आप स्क्रीनशॉट को भी बना सकते हो। आप इस फोन की फ्लैश लाइट को ऑन करना चाहते हो तो लॉक स्क्रीन पे आपको बीस स्वाइप करना पड़ेगा, आपका फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। अगर आप इस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, एडिशनल setting पर आपको क्लिक करके देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन, यहाँ क्लिक करना है एंड आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको फीचर मिल जाता है ड्रॉ बी से फ्लैश लाइट को ऑन कराने का। तो इस फीचर को जब आप ऑन करेंगे एंड गॉट इट पर क्लिक करेंगे तो लॉक स्क्रीन ऑफ होने पर आपको बी स्वाइप करना होगा कुछ इस तरह से। तो आप देख पाओगे आपकी फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो गई है। तो कभी भी आपको फ्लैश लाइट जल्दी से ऑन करना है तो लॉक स्क्रीन होने पर आपको बी स्वाइप करना होगा, फ्लैश लाइट आपकी ऑन हो जाएगी।
एंड यहीं पर आपको कुछ और भी फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप फ्लैश लाइट के अलावा अगर आप लॉक स्क्रीन पे कैमरा ऐप्स को भी डायरेक्टली इसी तरह से एक्सेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको इस फीचर को ऑन करना होगा। अब आपका ये फीचर ऑन हो जाएगा तो लॉक स्क्रीन पर आपको ओ स्वाइप करना है, आपका डायरेक्टली कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा। तो कभी भी आपको अगर अपना कैमरा ऐप्स ओपन करना है तो आपको ये फीचर ऑन कर लेने होंगे, तो आपके डायरेक्टली ये एक्सेस हो जाते हैं लॉक स्क्रीन से ही। आप इस फोन के अंदर लॉक स्क्रीन पर ही गाने को भी प्ले कर सकते हो, यानी यहाँ पे नेक्स्ट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको ये वाला फीचर ऑन करना होगा म्यूजिक कंट्रोल का। यहाँ पे आपको कई सारे के फीचर बताए गए हैं कि आप टू फिंगर से डाउन करेंगे गाना प्ले हो जाएगा। गाने को नेक्स्ट करने के लिए इस तरह से क्लिक करेंगे गाना नेक्स्ट हो जाएगा। गाने को प्रीव्यू भी कर सकते हैं इस तरह से क्लिक करने पर। तो ये सभी आपको कंट्रोल लॉक स्क्रीन पर ही मिल जाएंगे, आपको स्क्रीन अनलॉक करने की जरूरत नहीं है। कभी भी गाने वगैरह प्ले करने हो तो इस फीचर को ऑन करके रखिए, तो फिंगर से डाउन कीजिएगा आपके गाने प्ले हो जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको कुछ और भी जेस्चर मिल जाते हैं जिनको आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करके रख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आपको ए का फीचर मिल जाएगा, ए पे आप क्या सेलेक्ट कर सकते हो वो आप जब यहाँ पे क्लिक करोगे तो अलग अलग फीचर मिलेंगे। अनलॉक कर सकते हो डायरेक्टली स्क्रीन को। इसके अलावा किसी को आप डायरेक्टली कॉल भी लगा सकते हो। अगर चाहें तो किसी भी फेवरेट ऐप्स को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप किसी ऐप्स का ज़्यादा यूज करते हैं तो डायरेक्ट आप लॉक स्क्रीन पे ए टाइप करना है, आपका स्क्रीन ऑन हो जाएगा और अनलॉक करके डायरेक्ट उसी ऐप्स को आप एक्सेस कर पाओगे। तो जैसे कि हमने गैलरी को सेलेक्ट किया है, अब लॉक स्क्रीन पर जब हम ए के लिए टाइप करेंगे तो डायरेक्टली हमारा गैलरी ओपन हो जाता है। तो इस तरह से किसी भी ऐप्स को आप सेलेक्ट कर सकते हो। तीन अलग अलग फीचर मिल जाएंगे, ड्रॉ, एम, एन, डब्ल्यू और ए। तो यहाँ पे जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको ए आई जेस्चर मिल जाते हैं, मतलब अपने फोन को आप हवा में इस तरह से इशारे करा के फोन को बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। ये काफी यूजफुल फीचर है और इसी फोन के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको उनको चालू करना है, किस तरह से यूज करना है चलिए जानते हैं। आपको जाना है फोन की setting में, स्क्रॉल डाउन कीजिए, देखने को मिलेगा एडिशनल setting, यहाँ आ जाइए। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन। यहाँ क्लिक करने के बाद ए आई जेस्चर आप यहाँ पर देख पाओगे। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पहला feature answering and mute call का। इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको यहाँ ऑन कर लेना है। इसका यूज करने के लिए सिंपल क्या करना है, अगर किसी भी कॉल को आप आंसर करना चाहते हो तो इस तरह से आपको हैंड रखना है अपना और आंसर करने के लिए इस तरह से कर देना होगा, तो आपका वो कॉल आंसर हो जाएगा। अगर वही कॉल आप म्यूट करना चाहते हो तो आपको इस तरह से पाम दिखाने दिखाए रखना होगा लगभग पाँच सेकंड के लिए, तो आपका कॉल वो म्यूट भी हो जाएगा। तो ए आई जेस्चर के काफ़ी अच्छे फीचर मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये सभी ए आई से मतलब ये जो आपके जेस्चर हैं वो सब एयर में काम करेंगे, मतलब हवा में काम करेंगे, आपको फोन के टच वगैरह करने की जरूरत नहीं रहती। कुछ और भी फीचर मिल जाते हैं जैसे कि स्क्रॉलिंग डाउन एंड अप। तो यहाँ पे आपको ये फीचर ऑन करना होगा। किसी भी स्क्रीन को आपको स्क्रॉल डाउन अप करना है तो सिंपल इस तरह से करना होगा, अप करने के लिए इस तरह से करना होगा, डाउन करने के लिए इस तरह से आप अप डाउन कर सकते हो अपनी स्क्रीन को। तो यहाँ पे ये फीचर किस किस ऐप्स के अंदर काम करेंगे वो यहाँ पे आपको दिए गए हैं। फेसबुक एंड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यूट्यूब, तो दोनों में आप काम कर सकते हो। किसी वीडियो वगैरह को स्क्रॉल करना है या फिर आपको पेज स्क्रॉल करना है तो ये दो फीचर के अंदर ही सपोर्ट भी करता है। एंड यहाँ पे कुछ और भी फीचर मिल जाते हैं, आप वीडियो को पुश एंड प्ले भी कर सकते हो। कभी वीडियो आप देख रहे हैं और आपको वीडियो पुश करना है तो फोन को टच करने की जरूरत नहीं, सिंपल इस तरह से पाम दिखा दीजिए, आपका वीडियो पुश हो जाएगा। प्ले करने के लिए सिंपल आपको इस तरह फिर से पाम दिखाना है तो आपका वीडियो प्ले हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छे जेस्चर मिल जाते हैं इस फोन के अंदर एआई के, मतलब एआई जेस्चर। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे एयर जेस्चर नाम से। तो यहाँ पे काफ़ी यूजफुल हो जाता है आपका फोन यहाँ पे यूज़ करना, तो काफ़ी हद तक ये अच्छे भी हैं।
और आप इनका यूज भी कर सकते हो। थोड़ा सा एक स्टेप वापस आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है lift to ear to answer call का फीचर। इस फीचर को ऑन करने के बाद आपको सारी टर्म्स एंड कंडीशन ऑन कर देनी होगी। अब आप कॉल को भी डायरेक्ट कुछ इसी तरह से आंसर कर सकते हो। आंसर करने के लिए कॉल आपको टच करने की जरूरत नहीं है स्क्रीन पर। सिंपल क्या करना है, रिंग होती है फोन को कान की ओर ले जाइए, कॉल आपकी ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। तो ये आपके स्मार्ट कॉल के अंदर ये फीचर काम आते हैं। कभी भी कॉल आंसर करने के लिए आपको यह फीचर ऑन किया तो आपको स्क्रीन टच करने की जरूरत नहीं रहेगी, आप इस तरह से कॉल को भी आंसर करा सकते हो। फीचर और मिल जाता है आपको auto switch to ear receive का। इस फीचर को ऑन करने के बाद किसी भी कॉल को आप हैंड फ्री स्पीकर पर बात कर रहे होते हैं और फोन की जो भी आपकी कॉल चल रही होगी, आप अपने फोन को कान की ओर ले जाएंगे, वो कॉल ऑटोमेटिकली आपके कान वाले स्पीकर में आवाज देना शुरू कर देगा। मतलब फोन इतना स्मार्ट है, खुद ब खुद समझ लेता है सभी इशारों को किस तरह से यहाँ पे चलना है। इसके अलावा आपको flip to mute incoming call का फीचर मिल जाता है। इसको ऑन करने के बाद किसी भी कॉल को बहुत आसानी से म्यूट कर सकते हो। फोन को फ्लिप कीजिए, आपकी कॉल म्यूट हो जाएगी। फिर फ्लिप करके रख दीजिए, तब भी आप कॉल को म्यूट कर पाओगे। एंड यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन बटन को प्रेस करके भी कॉल को म्यूट करा सकते हो। वैसे इस फोन के अंदर आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। चाहे तो इन्हें हाइड करके आप जैसा नेविगेशन भी इस फोन में सेट कर पाओगे। तो उसको सेट करने के लिए आपको जाना है फोन की setting में और कुछ फीचर भी आपको मिल जाते हैं जेस्चर की मदद से जो कि आप यूज कर सकते हो। तो setting में जाके आपको यहाँ पे एडिशनल setting में आ जाना होगा एंड यहाँ पे आने के बाद आपको देखने को मिलेगा सिस्टम नेविगेशन। इस पर क्लिक कीजिए। जेस्चर नेविगेशन को सेट करने के लिए आपको जेस्चर नेविगेशन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे एक लाइन आप देख पा रहे होगे, अगर चाहे तो इसको भी आप हाइड कर सकते हो, जिसके लिए आप हाइड जेस्चर गाइड बार पर क्लिक करना होगा। आपकी लाइन हाइड हो जाएगी यहाँ पे। एंड यहाँ पे आपको एक फीचर और मिल जाएगा स्विच टू प्रीव्यू ऐप्स का। ये फीचर जरूर से ऑन कीजिए। अब इसका यूज मैं आपको बता दे रहा हूँ किस तरह से करना है। जैसे कि आपके बहुत सारे ऐप्स बैकग्राउंड के अंदर काम कर रहे हैं, आप किसी भी ऐप्स के अंदर से आप किसी दूसरे ऐप्स के अंदर स्विच करना चाहते हैं तो इस तरह से क्लिक करा के आप दूसरे ऐप्स के अंदर चले जाएंगे अगर आप जेस्चर का यूज कर रहे हैं तो। यहाँ पे ये काफी अच्छे फीचर मिल जाते हैं, जेस्चर की मदद से आप इनका आप यूज कर सकते हैं। वापस जाने के लिए इस तरह से क्लिक करके आप वापस भी जा सकते हैं। इस फोन में आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर फोन को आपको वन हैंड से यूज करना है तो आप बहुत आसानी से कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए फोन की setting में आ जाइए, एडिशनल setting पर क्लिक करके आपको देखने को मिलेगा वन हैंडेड मोड। यहाँ पर क्लिक करना है और इसको ऑन कर लेना है। अब किसी भी टाइम अगर अपने फोन को आप वन हैंडेड मोड पर यूज करना चाहते हैं तो इस तरह से आपको क्लिक करना होगा, आपका फोन वन हैंडेड मोड पे ऑन हो जाएगा। कुछ इस तरह से क्लिक कराइए, आपका फोन वन हैंडेड मोड के लिए ऑन हो जाएगा। एंड यहाँ पे फुल करने के लिए आपको इस तरह से क्लिक करना होगा ब्लैंक एरिया में, तो उसको आप फुल कर सकोगे। इस फोन के अंदर आपको आईआर का भी सपोर्ट मिल जाता है। जैसे कि आपने देखा अभी तक किसी फोनों में नहीं मिलता था, ये एमआई के डिवाइस में मिलता था, बट इस फोन के अंदर आपको आईआर का भी सपोर्ट मिल जाता है। मतलब इस फोन के अंदर आप किसी भी टीवी या फिर किसी भी एसी वगैरह का रिमोट सेट करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। जिसके लिए आपका जो कंट्रोल पैनल रहेगा इसको आप ओपन कीजिए, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके एडिट टाइलर पर आपको क्लिक करना होगा। साइड करने के बाद आपको यहाँ पे एआई रिमोट देखने को मिल जाएगा, इसको आप ऊपर की साइड पहले ऐड कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप किसी भी टीवी या फिर किसी भी अपने एसी वगैरह का रिमोट सेट करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके बहुत आसानी से कर सकते हो। प्लस के आइकन पर चाहिए किस टीवी का, किस कंपनी का आपका टीवी है उसको सेलेक्ट कर सकते हो, डीवीडी वगैरह सभी आपको प्रोजेक्टर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सभी कंडीशन की सभी तरह के आपको रिमोट लाइट्स वगैरह मिल जाती है जिनको आप इस फोन से ही कंट्रोल कर सकते हो। ये काफी अच्छा फीचर लगा मुझे इस फोन का।
आपको इस फोन का कौन सा फीचर बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको रैम एक्सपेंड करने का भी फीचर मिल जाता है, मतलब जितनी जीबी का आप इस फोन के अंदर रैम यूज कर रहे हैं उतने जीबी और भी एक्सपेंड कर सकते हो। तो उसको आपको एक्सपेंड करना है तो फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपका जो फोन का अबाउट हो उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको रैम सेक्शन देखने को मिल जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो कितनी जीबी का आप यहाँ पर रैम को एक्सपेंड करना चाहते हो वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब जैसे कि चार जीबी, छह जीबी एंड आठ जीबी का सपोर्ट है यहाँ पे, तो जिसको भी आप बढ़ाना चाहते हैं जितनी जीबी वो आपको एक्सपेंड कर लेना है, तो आपका उतने जीबी रैम एक्सपेंड हो जाएगा और काफी ज्यादा फोन फास्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप कभी भी अपने फोन को स्लो देख रहे हैं तो आप रैम को एक्सपेंड कर लीजिए, फोन काफी फास्ट आपका हो जाएगा। इस फोन के रीसेट बटन को जब आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे जितने भी ऐप्स रहते हैं उनका सभी का कंटेंट शो होता है। आप चाहें तो किसी भी ऐप्स का कंटेंट हाइड कर सकते हैं, जिसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। यहाँ देखने को मिलेगा हाइड कंटेंट, उसके ऐप्स के ऊपर इस तरह से क्लिक कर देना है तो उस ऐप्स का आपको कंटेंट यहाँ पे शो नहीं होगा। तो किसी भी कंटेंट को हाइड करना चाहते हो तो क्लिक करके कर सकते हैं। जो भी ऐप्स का कंटेंट आपने हाइड करके रखा हुआ वो शो नहीं होता है। एंड यहाँ पे आपको एक और दिक्कत देखने को मिलती है, जैसे कि आप क्लोज ऑल पर क्लिक करते हैं तो आपके बैकग्राउंड के अंदर से सभी ऐप्स क्लोज हो जाते हैं। आपके चाहे तो किसी भी फेवरेट ऐप्स को आप यहाँ पर लॉक कर सकते हैं, जो कि ऑल क्लोज ऑल करने पे वो क्लोज नहीं होगा, जिसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके देखने को मिल जाता है यहाँ पे लॉक का फीचर। इस पर आप क्लिक कर लीजिए। जो भी ऐप्स आपको लॉक नहीं करने, मतलब रिमूव नहीं करने, वो आपको लॉक कर लेने होंगे और यहाँ पे आपको क्लोज ऑल पर क्लिक करना होगा। तो जो बैकग्राउंड में ऐप्स आपने लॉक किए वो यहाँ पे आपके ऑलवेज में शो होंगे। एंड यहाँ पे आपको एक और फीचर मिल जाता है, जब रिसेंट बटन को प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपको मेमोरी कितना यूज हो रहा है, मतलब यहाँ पे अपने फोन का जो मेमोरी वगैरह है वो आप चेकआउट बहुत आसानी से कर सकते हो, जिसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद मैनेज पर जाना होगा और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डिस्प्ले रैम इन्फॉर्मेशन, इसको ऑन कर लीजिए। अब आपकी रैम इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख पाओगे। इस फोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो उसकी मदद से आप किसी भी ऐप्स को बहुत आसानी से एक्सेस कर सकते हो, मतलब क्विकली लॉन्च कर सकते हो। तो उसकी setting करने के लिए फोन की setting में आ जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आपका स्पेशल फीचर, यहाँ क्लिक करना है। क्विक लॉन्च पर जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे इस फीचर को आपको ऑन करना होगा। अब आप एडिट पर क्लिक कीजिए, किसी भी ऐप्स को आप जिसको भी ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो ऐप्स पर आपको क्लिक करना होगा, तो यहाँ पे आपको अलग अलग ऐप्स देखने को मिलेंगे। जिस भी ऐप्स को आप यहाँ पे क्विकली लॉन्च करना चाहते हो वो आपको सेलेक्ट करने रहते हैं। एंड कुछ फंक्शन भी आपको मिल जाते हैं जिनको आप लॉक स्क्रीन पर ही कंट्रोल कर सकते हो। किसी को डायरेक्ट कॉल करना है तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हो, नंबर ले सकते हो, या फिर आपका जो क्रोम ब्राउजर का टैब रहता है उसको ओपन करा सकते हो डायरेक्टली। तो यहाँ पे बहुत सारे फीचर रहेंगे, जो भी आपको अच्छा लगे या फिर अपने हिसाब से जो भी आप सेट करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर सकते हो। अब डायरेक्टली आप जैसे स्क्रीन को अनलॉक करेंगे वैसे यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं किस तरह से सेट करना है। अब यहाँ पे जैसे कि आपने स्क्रीन को अनलॉक किया तो इसके ऊपर आपको प्रेस करके रखना होगा और यहाँ पे कुछ इस तरह से मूव करना होगा। तो यहाँ पे सभी ऐप्स अवेलेबल हो जाएंगे। जिस ऐप्स को आपको ओपन कराना है उस पर क्लिक करके छोड़ दीजिए, आपका वही ऐप्स डायरेक्ट अनलॉक इस तरह से हो जाएगा और ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपको क्लिक करके रखना होगा। तो यहाँ पे आपको ये सभी ऐप्स देखने को मिल जाएंगे, इनको आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। इस फोन में आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, तो यहाँ पे कुछ ऐप्स को भी आप ऐड कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो भी ऐप्स आपके ऐड होंगे वो सभी आपके फ्लोटिंग विंडो में ऑन होते हैं, कुछ इस तरह से। जैसे कि आपको यहाँ पे अपना कैलकुलेटर वगैरह ओपन करना है तो ये डायरेक्टली आपका यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से जो मिनी विंडो रहती है उसमें ओपन हो जाता है। एंड यहाँ पे कुछ और भी आप एडिट कर सकते हो, कुछ और भी वो अपने जो ऐप्स वगैरह है उनको सेलेक्ट कर सकते हो। तो आपको एडिट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐप्स देखने को मिल जाएंगे, जो भी आपका फेवरेट रहता हो, जिसका आप ज़्यादा यूज करते हो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रख सकते हो। डन करेंगे तो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। किसी भी टाइम किसी के अंदर ऐप्स के अंदर वगैरह है तो यहाँ पे आपको कभी भी कोई भी ऐप्स डायरेक्ट एक्सेस करना है तो यहीं से डायरेक्ट क्लिक करके आप इसको एक्सेस कर पाओगे। तो ये काफी यूजफुल फीचर हो जाता है यहाँ पे स्मार्ट लाइट बार का। इस फोन के अंदर आपको एक ऐसा फीचर मिल जाता है जिसको ऑन करने के बाद इस फोन की वीडियो क्वालिटी को आप काफी हद तक इंप्रूव कर सकते हो। तो इस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है स्क्रीन कलर मोड। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो फीचर आपको मिल जाते हैं, विविड एंड नेचुरल। नेचुरल को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से हो जाता है। एंड यहाँ पे आप चाहें तो अपने स्किन, अपने स्किन का जो टेम्परेचर है उसको वार्म एंड कूल कर सकते हो। तो ये भी आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। अगर आप अपने फोन की स्क्रीन को काफी हद तक मतलब इंक्रीज करना चाहते हो, मतलब क्वालिटी बढ़ाना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको वीडियो कलर बूस्ट का फीचर मिल जाता है। इसको आपको ऑन कर लेना है। अब जब कभी भी आप वीडियो वगैरह देखेंगे, जो एच डी आर वीडियो वगैरह रहेंगी, वहां पे आपको कंटेंट काफी अच्छा देखने को मिलेगा, काफी अच्छी वीडियो आप व्यू कर पाओगे। इस फोन के अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ आप एडिट वगैरह कर सकते हो, उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। तो यहीं पे आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन में आना है। स्क्रॉल करने पे आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का फीचर मिल जाएगा। इस पर सेलेक्ट करने के बाद अगर ऑटो सेलेक्टेड रहेगा तो जहां जरूरत रहेगी सिक्सटी हर्ट्ज की, वहाँ सिक्सटी हर्ट्ज पे काम करेगा। वन ट्वेंटी होगी तो वहाँ पे आप वही काम करेगा। अगर चाहे तो आप इसको ऑलवेज के लिए यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो वन ट्वेंटी हर्ट्ज के लिए। तो सभी जगह आपका फोन वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश पर काम करेगा। तो इससे कुछ दिक्कत भी होती है, जैसे कि आपके फोन की जो बैटरी है वो ज़्यादा ड्रेन होगी, तो आपको यहाँ पे जैसा कि ऑटो पर सेलेक्ट है तो वहीं पर रहने दीजिए, वहां ज़्यादा बेटर रहता है। इस फोन के अंदर आपको by default net speed meter का सपोर्ट मिल जाता है, जिसके बारे में आप जान सकते हैं आपके फोन में क्या नेट स्पीड आ रही है। तो उसको ऑन करने के लिए फोन की setting में आने के बाद नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर क्लिक करना है। देखने को मिलेगा स्टेटस बार। इस पर क्लिक करने के बाद आपको real time net speed on कर देना है। आपके फोन में क्या नेट स्पीड आएगी वो आप स्टेटस बार में देख पाओगे। इसके अलावा यहाँ पे बैटरी स्टाइल को भी आप चेंज कर सकते हो, जिसके लिए आप बैटरी स्टाइल पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको अलग अलग स्टाइल देखने को मिल जाएंगी। एंड यहाँ पे आपको एक और फीचर मिल जाता है, जब आप बैटरी स्टाइल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे तीन अलग अलग और स्टाइल मिल गई है, जैसे कि लूप, वर्टिकल एंड यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल का भी मिल जाता है। तो यहाँ पे आप जब लूप के लिए सेलेक्ट करते हो तो कुछ इस तरह से बैटरी आइकन के बराबर से आप सर्कल देख पाओगे। इस फोन में आपको डुअल ऐप्स का भी सपोर्ट मिल जाता है। किसी भी ऐप्स को आप डुअल करना चाहते हो तो फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल करने पे आपको ऐप्स पर क्लिक करना होगा, देखने को मिलेगा ऐप क्लोनर। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो जो ऐप्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा उनका आप क्लोन कर सकते हो इस फोन के अंदर बहुत आसानी से। तो डुअल ऐप्स बनाने के लिए आप यहाँ पर आके आके अपने ऐप्स को डुअल कर सकते हो। इस फोन में अपने फोटो और वीडियो को बहुत आसानी से आप हाइड कर सकते हो। फोन के अंदर गैलरी देखने को मिलेगी फोटो नाम से, तो आपको फोटो नाम की जो गैलरी है फोन की ही वो ओपन कर लेनी है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आप तीन ऑप्शन को देख पा रहे होंगे, किसी पर आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा। एक प्राइवेसी पासवर्ड वगैरह आपको सेट करना रहता है। वैसे यहाँ पे जो पासवर्ड रहता है वो आपका जो ऐप लॉक वाला पासवर्ड रहता है वही रहता है, तो सिंपल आप उसको भी डाल के इसको सिक्योर कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको छह अंक का पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाता है, चाहे तो पैटर्न लॉक सेट कर सकते हो, चार अंक का भी पासवर्ड सेट कर सकते हो। इसके लिए use a different password type पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से उस लॉक को सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आप अपनी प्राइवेसी के लिए रखना चाहते हो। यहाँ पे डालने के बाद आपके सामने सिक्योरिटी क्वेश्चन आएगा जिसमें आप अपना नाम सेट करके इस आइकन पर क्लिक कर लीजिए एंड गॉट it पर क्लिक करने के बाद आप प्लस के आइकन पर जाएंगे तो सभी फोटो एंड वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको हाइड करना है, इस तरह से क्लिक करके हाइड कर सकते हो। एक और तरीका रहता है हाइड करने का, एल्बम पर क्लिक कीजिए, उस फोल्डर में जाइए जिसमें से फोटो एंड वीडियो हाइड करना है, उसके ऊपर प्रेस एंड होल्ड कीजिए जो भी फोटो एंड वीडियो को हाइड करना चाहते हो। इसके बाद आप मल्टीपल भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको हाइड फीचर देखने को मिल जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली हाइड हो जाते हैं। इनको एक्सेस करने के लिए तीनों में से ही किसी पर आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना होगा। जो भी प्राइवेसी लॉक बनाया था उसको डाल के आप इसको एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा इस फोन में आपको देखने को मिल जाता है ऐप हाइड का भी सपोर्ट, ऐप लॉक का भी सपोर्ट। तो ऐप लॉक और ऐप हाइड करने के लिए फोन की setting में जाके देखने को मिलेगा प्राइवेसी। प्राइवेसी ऑप्शन पर जब आप क्लिक करते हो तो आपको फिर से प्राइवेसी पर क्लिक करना होगा। ऐप लॉक यहाँ पर क्लिक करके आप सेट कर सकते हो एंड ऐप्स को हाइड करना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके आप ऐप्स को हाइड कर सकते हो। वैसे मैंने सभी वीडियो अलग अलग बना रखी है, किस तरह से ऐप्स को हाइड करना है, कैसे वीडियो हाइड कर सकते हो, कैसे फोटो हाइड कर सकते हो, ये सब आप देखना चाहते हो तो ये वीडियो आपको अलग से देखने को मिलेगी। आई बटन पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हो एंड यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक आपको मिल जाएगा। इस फोन के अंदर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर मिल जाता है, जिसको ऑन करने के बाद आप अपनी डिस्प्ले को काफी यूनिक कर सकते हो, जो कि आपकी ऑलवेज ऑन रहेगी। तो इसको सेट करने के लिए फोन की setting में आ जाइए, वॉलपेपर एंड स्टाइल पर आपको क्लिक करना होगा। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अलग अलग तरह के स्टाइल देखने को मिल जाएंगे, अलग अलग तरह के आपको क्लॉक्स देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपको क्लॉक्स वगैरह सेट करना है वो कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक और फीचर मिल जाता है, जैसे कि आप किसी गैलरी में से कोई फोटो वगैरह को शो कराना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करना होगा आपको। इस तरह से गैलरी के लिए परमिशन देनी होगी। आप गैलरी में से किसी भी फोटो को चूज कर सकते हो, जो भी आपको फोटो लॉक स्क्रीन के लिए शो कराना है। तो सेम उसी तरह से आपको जो ब्लैक एंड व्हाइट टाइप का जो फोटो रहता है वो आपकी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए सेलेक्ट हो जाएगा। तो जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हो यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो। किसी क्लॉक्स वगैरह को जैसे कि आप कस्टमाइज करना चाहते हो उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। किस किस तरह का कस्टमाइजेशन है वो आप अपने हिसाब से कस्टम करके रख पाओगे। इस फोन में आपको डार्क मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा फीचर है। जैसे कि आप इस फोन में डार्क मोड को सेट करके रखेंगे तो आपकी बैटरी काफी ज्यादा यहाँ पे चलने वाली है। जैसे कि आप इस फोन में डार्क मोड को सेट करते हो तो इस फोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो आपकी बैटरी काफी ज्यादा कम यहाँ पे ड्रेन होती है। तो उसको आप setting भी कर सकते हो, तो इसके आपको ऊपर टैप एंड होल्ड करके रखना होगा। आप यहाँ पे डार्क मोड की setting में आ जाएंगे। डार्क मोड setting पर क्लिक करते हैं तो आपको तीन अलग अलग तरह से डार्क मोड सेट करने के फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि मिडिल एंड इनहांस्ड एंड यहाँ पे जेंटल। तो जो भी आपको सेलेक्ट करना है उसको सेलेक्ट कर करके रख सकते हो। अगर आपको ज्यादा डार्क चाहिए तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए, अगर आप मिडिल चाहते हो तो यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो, वो आपके हाथ में किस तरह से आप सेट करना चाहते हो। यहाँ पे आप एक और setting को कर सकते हो जो कि शेड्यूलेड रहता है। इसको जब आप ऑन करेंगे तो सनसेट टू सनराइज के लिए सेलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली नाइट में ये ऑन हो जाएगा, दिन होते ही ऑटोमेटिकली हट जाएगा। तो इस तरह से आप इसको सेट करके रख सकते हो। तो जो भी आप जिस हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हो डार्क मोड के लिए आप कर सकते हो। इस फोन में आपको आई कंफर्ट का भी फीचर मिल जाता है, मतलब आई केयर भी इस फोन के अंदर आप सेव कर सकते हो, लगा सकते हो, जिससे आपकी आंखों के लिए कोई भी इफेक्ट्स नहीं पड़ेगा अगर आप ज्यादा फोन का यूज करते हैं। तो इसको आप सेट करना चाहते हो तो डायरेक्टली क्लिक करके आप उसको सेट कर सकते हैं। ऑलवेज क्लिक क्लिक करेंगे तो हमेशा आपके डिस्प्ले में कुछ इस तरह से पीलेपन देखने को मिल जाएगा। इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर पाओगे। उसके ऊपर आप प्रेस एंड होल्ड कीजिए, कितना हाई रखना चाहते हैं ये और कितना लो का रखना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हो। इसको भी आप शेड्यूल कर सकते हो, चाहे तो आप किसी टाइमर को सेट कर सकते हो, दिन में कितने समय ऑन होना चाहिए या फिर नाइट में किस समय ऑन होना चाहिए, ये सब आप शेड्यूल करके रख सकते हैं। यहाँ पे एक और फीचर मिल जाता है ब्लैक एंड व्हाइट का। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो फोन का जितने भी कलर्स रहेंगे सभी ब्लैक एंड व्हाइट आपके ऑन हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूनिक फीचर्स जिनके बारे में आज के वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूं। आशा करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.